हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रेखा और रेखा the indian mom में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? I hope बिल्कुल अच्छे। फ्रेंड्स, दिवाली का त्यौहार आ रहा है और त्योहारों की शोभा मिठाई से ही होती है। तो आज हम आपके लिए बहुत ही आसानी से बनने वाली मिठाई लेकर के आए हैं। इसके लिए हमें ना मावा चाहिए, ना चाशनी चाहिए, ना घी चाहिए। पंद्रह मिनट में हमारी सुपर डिलीशियस मिठाई बनके तैयार हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, आइए मिठाई बनाना स्टार्ट करते हैं। दिवाली स्पेशल मिठाई बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है एक कटोरी नारियल का बुरादा। आप मेजरमेंट के लिए कोई भी कटोरी, कप या ग्लास ले सकते हैं। एक कटोरी हमने लिया है मिल्क पाउडर। आप मिल्क पाउडर या डेयरी वाइटनर जो भी आपके पास में है आप वो यूज़ में ले सकते हैं। थ्री फोर्थ कटोरी हमने यहाँ पे ली है शुगर। रेगुलर शुगर है, इसको हमने पीस लिया है। मीठा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। छोटा आधा चम्मच हम इलायची पाउडर भी डाल देंगे। अगर आपको इलायची पाउडर पसंद है तो डालें, वरना स्किप कर दें। इलायची पाउडर डाल करके हम एक बार सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हमने लिया है आधा कटोरी दूध, रूम टेम्परेचर पर है। थोड़ा थोड़ा दूध डाल करके एक डो तैयार कर लेंगे। सारा दूध एक साथ नहीं डालना है। देखिए, सभी चीज़ों का हमने डो बना लिया है। अब पाँच मिनट के लिए हम डो को ढक के रख देंगे। मिठाई के लिए डो रेडी हो चुका है। अब हम स्टफिंग तैयार कर लेंगे। स्टफिंग तैयार करने के लिए हमने लिए हैं एक कप बादाम, एक कप काजू। सभी चीज़ों को हम ग्राइंड कर लेंगे। एकदम बारीक पाउडर नहीं तैयार करना है, हमें हल्का दरदरा पीसना है। सभी चीज़ों को हमने दरदरा पीस लिया है। अब हम एक बाउल में निकाल लेंगे। आप यहाँ पे काजू बादाम की जगह और भी कोई ड्राई फ्रूट डालना चाहते हैं तो वो डाल सकते हैं। अब हमने ली है लगभग एक चम्मच के आसपास किशमिश, ये हमने कट करके रखी है। एक चम्मच हमने लिए टूटी फ्रूटी, बिल्कुल ऑप्शनल है, आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद है आप वो ले सकते हैं। हमने यहाँ पे केसर भिगो के रख दी थी, थोड़ी सी केसर हम स्टफिंग में डाल देंगे। छोटा आधा चम्मच इलायची पाउडर भी डाल देंगे। हमने मिठाई के लिए जो डो बना के रखा है इसमें से एक चम्मच डो हमने ले लिया है, ये भी हम स्टफिंग में डाल देंगे। और साथ ही हम डाल देंगे एक चम्मच दूध। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
मिठाई के लिए स्टफिंग भी रेडी हो चुकी है। मिठाई बनाने के लिए पहले हम स्टफिंग की छोटी छोटी बॉल बना लेंगे और इसको कुछ इस तरह से चपटा कर लेंगे। देखिए, स्टफिंग की हमने बॉल बना के तैयार कर ली हैं और बॉल बनाने के बाद हमने इनको थोड़ा सा चपटा भी कर लिया है। आप जैसी शेप में मिठाई बनाना चाहें, वैसी आप शेप दे सकते हैं। आइए, अब हम डिलीशियस सी मुँह में घुलने वाली मिठाई बना के तैयार कर लेते हैं। देखिए, डो भी बिल्कुल रेडी हो चुका है। एक चीज़ का आप विशेष ध्यान रखें कि अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस तरह से हम एक बॉल बना लेंगे। आप जितना बड़ा पीस बनाना चाहते हैं उस हिसाब से डो ले लें। इसको इस तरह से फैला लेंगे और जो हमने स्टफिंग तैयार करी है इसको हम सेंटर में रख देंगे और सब तरफ से इसको फोल्ड कर देंगे। और अच्छी तरह से हम सब तरफ से कवर भी कर देंगे। देखिए कितना आसान है मिठाई बनाना। हल्का सा इसको इस तरह से चपटा कर लेंगे। जैसा आप चाहें वैसा शेप दे सकते हैं। मैं यहाँ पे इसको कचौरी वाली शेप दे रही हूँ। इसी तरह से सारे पीसेस बना के तैयार कर लेंगे। देखिए वापस से हमने डो लिया और इस तरह से इसको गोल कर लिया और उंगलियों की सहायता से इसको ऐसे फैला लेंगे। देखिए कितने आसानी से हमने इतनी महँगी मार्केट में मिलने वाली मिठाई घर पे बना के तैयार कर ली है। और यकीन मानिए टेस्ट में भी इतनी ही टेस्टी है। जब आप मेहमानों को ये मिठाई खिलाएँगे तो मेहमानों को पता भी नहीं चलेगा कि ये मिठाई आपने घर में इतना आसानी से बनाई है। देखिए कितने बढ़िया से हमारी दिवाली स्पेशल मिठाई बनके तैयार हुई है। आप चाहें तो इस पर बर्क भी लगा सकते हैं। बर्क लगाने से बहुत ही सुंदर दिखती है, पर हम यहाँ पे बर्क नहीं लगा रहे हैं। हम इसको आज वैसे ही डेकोरेट कर देंगे। जो हमने केसर की पत्तियाँ भिगो के रखी थी, एक एक केसर की पत्ती लगा देंगे। इस तरह से डॉट लगा देंगे। आप जैसा चाहें वैसा डेकोरेट कर सकते हैं। अगर आप टूटी फ्रूटी से डेकोरेट करना चाहते हैं तो टूटी फ्रूटी से भी कर सकते हैं। अब हमने हरा वाला पिस्ता कट करके रखा था, ये भी लगा दिया है। और अब हम लगा देंगे गुलाब की पंखुड़ी। अगर आपके पास में ताज़ा गुलाब है तो आप ताज़ा गुलाब की पंखुड़ी लगा सकते हैं, वरना इस तरह से आप सूखे हुए गुलाब की पंखुड़ियाँ भी लगा सकते हैं, क्योंकि मार्केट में जो मिठाइयाँ आती हैं उस पर सूखे हुए गुलाब की पंखुड़ियाँ ही लगी हुई होती हैं। देखिए कितनी बढ़िया सुपर अमेजिंग हमारी मिठाई बनके तैयार हुई है, कितनी टेस्टी दिख रही है। आइए अब हम इसका पीस कट कर लेते हैं, क्योंकि सर्व ये ऐसे नहीं की जाएगी, कट करके ही की जाएगी। तो आइए अब हम पीस कट कर लेते हैं।
देखिए हमारी दिवाली स्पेशल मिठाई बिल्कुल रेडी है। हमने कट भी कर दी है और कट करके देखिए आप कितनी सुंदर लग रही है। आइए अब फटाफट से हम मिठाई को सर्व भी कर देते हैं। दिवाली स्पेशल मिठाई को हमने सर्व भी कर दिया है, कट भी कर दी है। अब आप इसको ठंडा करके या ऐसे ही जैसा आपका मन करे उसी हिसाब से आप सर्व भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, दिवाली स्पेशल मिठाई बनाएं, टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें। Thank you, thank you so much. Have a nice day.